Great morning all, मैं आपका दोस्त और होस्ट, और जो टॉपिक मैं आज लेके आया हूं वो है insecurity in private sector and need for redundancy. Private sector में असुरक्षा का भाव और redundancy की हमें क्यों जरूरत है। देखिए, हर आदमी अपने करियर को लेके, अपने प्रोफेशन को लेके कुछ ना कुछ सपने जरूर देखता है, लेकिन आखिर कितने लोगों के सपने पूरे हो पाते हैं? एक सर्वे बताता है कि 100% लोगों में से 92% लोग उस सपने को अचीव नहीं कर पाते हैं जो उन्होंने बचपन से देखा होता है। 6% लोग उस सपने के आसपास पहुंच पाते हैं और केवल 2% लोग उस सपने को हासिल कर पाते हैं। अब जो 92% लोग बच गए वो अपनी जीविका चलाने के लिए कुछ ना कुछ तो करेंगे। अब जब उनका ड्रीम पूरा नहीं हो पाता तो फिर वो फैमिली के हिसाब से चलने लग जाते हैं। अब हमारी इंडियन फैमिलीज में क्या होता है कि उनके लिए जो सक्सेस का ट्रेडमार्क है या सक्सेस का जो मंत्रा समझते हैं वो है गवर्नमेंट जॉब। मतलब बच्चे की अगर गवर्नमेंट जॉब लग गई तो वो सक्सेसफुल हो गया। अब हर किसी को तो गवर्नमेंट जॉब नहीं मिल पाती ना, बट जीविका चलाने के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ता है, तो बंदा प्राइवेट जॉब करने लग जाता है। प्राइवेट जॉब का सबसे बड़ा पेन है कि वो प्राइवेट है, मतलब कच्ची है। कच्ची मतलब कभी भी जा सकती है, कच्ची चीज तो कभी भी टूट सकती है ना, कभी भी जा सकती है। प्राइवेट जॉब एक लव मैरिज की तरह है जो शुरू शुरू में सबको बहुत अच्छी लगती है, लेकिन एहसास उसको तब होने लगता है जब टाइम बीतने लगता है। अगर मैं बात करूं तो भारत आज दुनिया का सबसे यंग जनरेशन वाला कंट्री है, जहां एवरेज इंडियन एज 26 ईयर है। मतलब सबसे ज्यादा यूथ आज हमारे यहां है, जहां से हर साल 1.5 मिलियन इंजीनियर्स पास आउट होकर के निकलते हैं। मतलब 15 लाख बच्चे हर साल इंजीनियर बन के निकलते हैं। अब आप ये सोचो कि कोई बुजुर्गों को नौकरी क्यों देगा या क्यों सस्टेन करेगा, जबकि हमारे पास इतना यूथ है जो कि अपॉर्चुनिटी के लिए बैठा हुआ है कि भाई हमें अपॉर्चुनिटी दो, हमें जॉब दो। तो हर कोई तो यूथ को ही नौकरी देना चाहेगा ना। वो कम सैलरी पर भी काम करने को तैयार हैं क्योंकि उनको स्टार्ट चाहिए। अगर वो ना भी चाहें तो घर वाले ताने मार मार के उनको बोलते हैं भाई नौकरी करो, नौकरी करो।
ज्यादा वर्किंग आवर्स भी देने के लिए तैयार है। होली, दिवाली, दशहरा, ईद, कोई दिक्कत नहीं है, वो ऑफिस आने के लिए तैयार है, उन्हें छुट्टी नहीं चाहिए क्योंकि उन्हें करियर में ग्रोथ चाहिए होती है उस टाइम पे। बॉस की गाली खाने के लिए भी तैयार है। अपनी हम लोगों से मेरा मतलब उन लोगों से है जिन्हें प्राइवेट सेक्टर में काम करते करते 10 साल या इससे ज्यादा हो गए और उनकी एज 32 या उससे ज्यादा क्रॉस हो गई है, लेकिन प्रोफाइल वाइज वो बेचारे इंजीनियर, सीनियर इंजीनियर या टीम लीड तक ही पहुंच पाए हैं। हम प्राइवेट सेक्टर वाले लोगों की नौकरी जो है, जो जॉब है, कुछ क्रिकेट जैसी ही है। जैसे क्रिकेट में मैक्सिमम एज 32 और 35 हो गई है, क्योंकि उसके बाद खेल के अनुसार फिटनेस को बरकरार रखना पड़ता है, मेंटेन रखना पड़ता है, जो कि बहुत ज्यादा मुश्किल और बहुत ही ज्यादा चैलेंजिंग हो जाता है। उसी तरह प्राइवेट सेक्टर में भी 32 और 35 के बाद नौकरी बचाना बहुत ज्यादा टेढ़ी खीर और बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया है। अगर मैं IT और टेलीकॉम की बात करूं तो दोनों ही टेक्नोलॉजी के क्षेत्र हैं, हर साल टेक्नोलॉजी में अपग्रेड होता है। अगर मैं टेलीकॉम की बात करूं तो 2G से लेकर 3G, 4G, LTE, VoLTE और अब 5G आ गया है। तो इधर you can upgrade yourself with technology, या फिर आपका मामा हो, मौसा हो, फूफा हो या चाचा हो जो कि आपको बचाता रहे, लेकिन वो भी ज्यादा दिन नहीं बचा पाता क्योंकि उसकी अपनी पे भी तो बनाती है। प्राइवेट सेक्टर में जैसे ही आपका एक्सपीरियंस बढ़ता है, आपकी सैलरी बढ़ती है, और इंपॉर्टेंट चीज, जैसे ही आपकी एज बढ़ती है तो आप कभी भी फिल्टरिंग क्राइटेरिया के अंदर आ सकते हो। आपको कॉस्ट कटिंग के नाम पे, प्रोजेक्ट चला गया इसके नाम पर, या कॉम्पिटेंसी के नाम पर कभी भी फिल्टर आउट किया जा सकता है। और इससे भी ज्यादा मजे की बात क्या है, आपको 3 या 4 नए फ्रेशर दे दिए जाएंगे कि आपको इन लड़कों को ट्रेन करना है, आपको इनको सिखाना है, बताना, आपको खुद कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ सुपरविजन करना है। अगर कुछ इस तरह का आपके साथ भी हो रहा है तो ये बहुत ही क्रिटिकल अलार्म है, क्योंकि कहीं ना कहीं बैकग्राउंड में तैयारी चल रही है आपको रैंप डाउन करने की, क्योंकि शेर अब बूढ़ा हो चुका है। आपकी कंपनी को कोई मतलब नहीं कि आपका होम लोन चल रहा है, आपके बच्चे स्कूल जा रहे हैं, उनकी फीस भी जाएगी, आपका कार लोन चल रहा है, उसको भी भरना है, आपके भाई बहन की एजुकेशन, उनकी शादी की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर है, आपके माता पिता के हेल्थ इशू चल रहा है, उनको कोई मतलब नहीं है, ये तो समझ में आता है, लेकिन क्या आपको भी कोई मतलब नहीं है? अगर है तो समझदार लोगों, डिपेंडेंसी क्यों बना रखी है?
Why your financial traffic running only on single path? Why your professional traffic running only on single path? जबकि आप अच्छी तरह से इस बात को जानते हो और समझते हो कि सिंगल पाथ पर अगर कोई कट लग गया तो ट्रैफिक तो इंपैक्ट होगा, आउटेज तो होगी ही होगी। आप अपने नेटवर्क को आउटेज से बचाने के लिए हमेशा as a backup secondary path रखते हो। एक बात बताओ, जब हम कार लेते हैं उसमें कितने पहिए होते हैं? 4 पहिए लगे होते हैं और एक रिडंडेंट होता है, एक रिडंडेंसी के लिए दिया होता है कि अगर चारों में से कभी किसी में कोई दिक्कत परेशानी आ जाए तो उस स्टेपनी का आप इस्तेमाल कर सको। अगर मैं ह्यूमन बॉडी की बात करूं तो भगवान ने भी इस चीज का बहुत अच्छे से ख्याल रखा है, रिडंडेंसी का। 2 हाथ दिए हैं, 2 पैर दिए हैं, 2 कान दिए हैं, ताकि कभी किसी एक अंग में परेशानी आ जाए तो रिडंडेंसी का इस्तेमाल हम कर सके। जब भगवान ने रिडंडेंसी का ध्यान रखा तो हम और आप तो इंसान हैं, हम क्यों नहीं अपनी रियल लाइफ में रिडंडेंसी का ध्यान रखते? हो सकता है बहुत से लोगों ने इसके बारे में कभी ना सोचा हो या उन्हें वक्त ही नहीं मिला हो, क्योंकि वो तन से मन से इशू के पीछे लगे हुए हैं। अपने फाइनेंशियल इशू तो उन्हें लगता है कि पीएलआई से पूरे हो जाएंगे, प्रॉपर आरसीए के पीछे भाग रहे हैं। कल को अगर नौकरी चले गई तो ढूंढते रहना आरसीए। फिर एएसआर केपीआई को स्ट्रॉन्ग करने में लगे हुए हैं, अपनी सेविंग की केपीआई की कोई चिंता नहीं है, नेटवर्क हेल्थ को सुधारने में लगे हुए हैं। खुद का शुगर, बीपी, स्टोन, बैकएक, सर्वाइकल, 50 तरह की बीमारियां लेकर के बैठे हैं, लेकिन उनकी कोई चिंता नहीं। मेरे भाइयों, उठ जाओ, जाग जाओ, इससे पहले कि कोई और आपको आके जगाए। Work on financial and professional redundancy, ताकि आपको अपनी बेसिक नेसेसिटीज के लिए नौकरी पर निर्भर ना रहना पड़े। बच्चे की स्कूल की fees, home loan, car loan, घर के खर्चे, सैलरी ना रहे तब भी चलते रहने चाहिए। और आपके पास इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि नौकरी रहे ना रहे कोई दिक्कत नहीं, मेरी जो बेसिक रोजमर्रा की जरूरतें हैं वो इंपैक्टेड नहीं होंगी। हम मिडिल क्लास के लोग हमेशा adjustment, frustration, compromise, tension, depression लगी पड़ी है, कट रही है, ये सब सुनते और बोलते रहे हैं। जो नौकरी आज आप कर रहे हैं, ये मेरे कुछ क्वेश्चन है आपसे, ये क्वेश्चन मेरे खुद से भी थे और मैं आपसे भी करना चाहता हूं। कुछ क्वेश्चन है, इनका आंसर सिर्फ और सिर्फ आप खुद दे सकते हो, कोई दूसरा नहीं दे सकता, क्योंकि इनका आंसर मैंने भी खुद ही ढूंढा है। क्वेश्चन क्या है? जो नौकरी आज आप कर रहे हैं, क्या यही आपका सपना थी? क्या आप हमेशा से यही करना चाहते थे? बचपन से क्या आपने यही सोच रखा था कि यही नौकरी करेंगे?
इस नौकरी से क्या आप प्रोफेशनली सिक्योर हैं? क्या आप फाइनेंशियली सिक्योर हैं? क्या आपको ऑफिस जाते हुए एक्साइटमेंट होती है? क्या आप ऑफिस टाइम को एंजॉय कर पा रहे हो? क्या ऑफिस से आते हुए तसल्ली होती है कि आज का दिन बहुत जबरदस्त रहा, मजा आ गया? क्या आपको अक्सर सुनने को मिलता है कि नहीं हो रहा तो छोड़ दो? क्या आप खुद को कुएं के मेढक की तरह महसूस करते हो? क्या ऐसा भी कोई दिन जाता है जब आपको गाली ना पड़ती हो? क्या हमारे माँ बाप ने हमें गाली खाने के लिए इतना पढ़ाया लिखाया, इतना बड़ा किया? ये सवाल मैंने खुद से भी पूछे और ये सवाल मैं चाहता हूं आप भी खुद से पूछें। जब मैंने खुद से पूछे तो मुझे जवाब मिला redundancy, redundancy, redundancy. हम लोग redundancy के ऊपर काम कर रहे हैं। अगर मेरी कही गई बातों से आप एग्री करते हो तो उस इंसान से जरूर कांटेक्ट कीजिए जिसके द्वारा आपको ये वीडियो मिला हो।